Hello everyone, welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत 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 अच्छे होंगे। और आज की जो वीडियो है वो है वट सावित्री की। मैं सुबह सुबह नहा धो के और इसके बाद रेडी होना मैंने शुरू कर दिया था। तो मैंने सोचा क्यों ना ये वीडियो बनाई जाए और आप सभी के साथ शेयर किया जाए कि आखिर कैसे रेडी हुई मैं अपने वट सावित्री के लिए। यस, आप देख रहे होंगे मेरे हाथों में मेहंदी। मेहंदी जो है ये बिल्कुल भी नहीं रची, नई कीप मंगवाई थी, लेकिन हुआ क्या कि ये पिछली रात लगाई थी। आजकल मेहंदी तब रचती है जब आप हाथ धो लेते हैं। तो जब तक मैं पूजा पूजा के लिए पहुंची तब तक थोड़ी बहुत ये फिर भी रच गई थी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं फाउंडेशन लगा रही थी फेस पे और उसे ब्लेंड कर लिया मैंने। उससे पहले मैं मॉइस्चराइज़र लगा चुकी थी और अब नेक पे लगा रही थी ताकि नेक का जो एरिया है, रीजन है, उसे इग्नोर ना करके दोनों फेस और नेक दोनों एक जैसा हो जाए, एक एक ही कलर का हो जाए। वैसे तो कोई मैं फाउंडेशन लगाती नहीं हूँ, बीबी क्रीम ही लगाती हूँ, तो बीबी क्रीम इतना ज़्यादा कवरेज नहीं देता, बट ठीक है, सेटिस्फैक्ट्री रहता है, ना ज़्यादा ओवर लगता है और ना ही ज़्यादा मतलब ना ही कम लगता रहता है। इसके बाद आई Makeup करना था तो सबसे पहले मैंने इनसाइट का अपना कंसीलर लगा लिया। फाउंडेशन के बाद कंसीलर लगाया, ऊपर ही ऊपर लगाया क्योंकि नीचे एक्चुअली हुआ क्या था, मेहंदी लगाने के बाद रात में लेट सोए, सुबह जल्दी उठ गए तो नीचे की आंखें सूज गई थी। तो अगर मैं कंसीलर लगाती, नींद पूरी नहीं हुई थी तो वो और भी ज़्यादा छोटी आंखें लगती मेरी, तो मैंने नीचे कंसीलर अवॉइड किया और, और ऊपर ही ऊपर सारा कंसीलर मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया फिर उसी ब्लेंडर से। और फिर इसके बाद आप ये ध्यान रखना कि कंसीलर जो भी आप लगाओगे आपके फाउंडेशन या बीबी क्रीम से दो शेड लाइटर हो तो और ज़्यादा अच्छी बात है, वरना एक शेड तो लाइटर हो ही हो। मेरी साड़ी थी यहाँ पे red and Coca Cola colour की, मतलब डार्क ब्राउन कलर की। तो यहाँ पे डार्क ब्राउन आई शेडो नहीं लगाया मैंने, मतलब उसको बिल्कुल भी छेड़ा ही नहीं डार्क ब्राउन को। सिर्फ यहाँ पे पिंक और रेड का कॉम्बिनेशन मैंने लगाया, पिंक एंड रेड मिक्स करके लाइट पिंक से पहले बेस दिया। और एक क्लिप मिस हो गई है यहाँ पे, मैंने पाउडर भी लगाया था पूरे फेस पे, तो वो शायद मिस हो गया। तो आप कंसीलर के बाद फेस पाउडर भी लगा लें ताकि पूरा जो, जो हमारा बेस है वो सेट हो जाए। और उसके बाद फिर आई Makeup कर सकते हो। आई Makeup मैंने इन डिटेल नहीं दिखाया because कई सारी वीडियोस मैंने आई Makeup की बना रखी हैं, दो वीडियोस कुक एंड व्लॉग्स पे, तो आप देख सकते हैं। उसमें जो सेकंड वीडियो Makeup नई दुल्हन के लिए, वही वाला मैंने आई Makeup इसमें भी किया था, रेड और थोड़ा थोड़ा सा ब्लैक साइड में टच लगा के ताकि थोड़ा डेंस दिखे। उसके बाद लाइनर लगा के ऑलमोस्ट मेरा Makeup डन हो जाता है। लिपस्टिक लगा लो, ब्लश लगा लो।
और यहाँ पे मैं लगा रही थी लाइनर और आज का दिन ऐसा था ना कि मेरा विंग्स ही नहीं बन रहे थे दोनों तरफ के, दोनों के अलग अलग बन जा रहे थे। मैंने कम से कम पचास बार मिटा मिटा के इस इस विंग को ठीक किया था। और हो भी ये रहा था कि आज आंखों से पानी इतना ज़्यादा निकल रहा था कम सोने की वजह से कि लाइनर जो है ना इनर कॉर्नर का वो सारा निकल के आंखों में ही चला जा रहा था। और यहाँ मैं हो गई फुल रेडी।
और लगा लो ना ये पिन कहाँ लगा जुड़ा पिन?
बैठो ना ना।
हम्म?
चल।
हाँ दी वो जरा ले धूप।
खाली हम धूप जरा के कल कोनो हर्जा नहीं छै।
हाँ ठीक है चलो। अजय आप ना ये वाला बंद कर दो खाली ताला।
ई औतै ने।
और यहाँ पे हम सभी पहुँच गए लोहिया पार्क। हमारे घर के पास ही है एक लोहिया पार्क है, वहाँ पे हमें जाना था क्योंकि हम पिछले मधुश्रावणी में देख के आए थे कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा एक वट का वृक्ष है, वट का पेड़ है जहाँ पे हम पूजा आराम से कर सकते हैं। लेकिन आज तक मम्मी जो करती आई हैं वो एक मंदिर में करती आई हैं, जहाँ पिछली बार भी आप सभी ने मेरी वट सावित्री वाला जो व्लॉग है वो तो देखा ही होगा, तो वहाँ किया था। बाकी यहाँ बहुत अच्छा लगा, बहुत सारे पेड़ हैं, पार्क है पूरा, तो बहुत अच्छी हवा चल रही थी, बिल्कुल भी गर्मी का एहसास हुआ ही नहीं। थोड़ी बहुत तो लगती ही है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं लग रही थी, अच्छी थी, बहुत सही ढंग से हमने पूजा की। सिर्फ पांच लेडीज़ थे हम और इतने अच्छे से धीरे धीरे मन लगा के पूजा की है। बाकी अगर मंदिर वाले वट सावित्री जो पूजा करते थे पहले वहाँ जाते तो वहाँ तो इतना ज़्यादा भीड़ होती है ना कि आप आराम से प्रसाद भी नहीं डाल सकते। तो बहुत ही, और पेड़ भी बहुत स्ट्रॉन्ग था, बहुत ही मोटा, बहुत पुराना, तो सही था। बाकी हम सभी रेडी हो गए, मामी, छोटी मामी और नानी वहाँ देखोगे आप पेड़ के पीछे छुपी हुई हैं <laughs> वो दिख नहीं रही हैं इस कैमरे के एंगल से। तो तीनों पहले ही आ गए थे और मैं, मम्मी और गोलू आए हैं बाद में। पाँच से दस मिनट का डिफरेंस होगा। बाकी बार बार चुन्नी जो है वो पीछे चली जा रही थी क्योंकि फिसल जा रही थी, मैंने इसे टाई नहीं किया था वरना सही रहता। बार बार देख के लग रहा है कि ये हमेशा चुन्नी ठीक कर रही हूँ मैं। और यहाँ पे प्रसाद चढ़ाएंगे और बहुत सारी और भी चीज़ें करते हैं। फर्स्ट वट सावित्री बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है, बहुत अच्छे। और जो सेकंड होती है वो फिर आप नॉर्मल स्टार्ट कर सकते हो, जैसे मम्मी बनाती हैं वैसे ही मना मनाया मैंने भी इस बार। तो फर्स्ट वट सावित्री तो मेरी बहुत अच्छी थी, आप सभी वो भी व्लॉग देख सकते हैं, दोनों ही चैनल पे डला हुआ है। और जो सेकंड थी वो भी बहुत अच्छे से मनाई हमने। सेकंड की जो भी विधि है ये सारा सब कुछ मम्मी ने बताया है अपने चैनल पे। बाकी यहाँ पे फ्रूट्स एंड ऑल सारी चीज़ों का नवेद डालना मैंने शुरू कर दिया था। सबसे पहले मम्मी मुझे करवा रही थी क्योंकि सेकंड है लेकिन है ये फर्स्ट ही, मतलब आप जो सेकंड टाइम से जैसा शुरू करोगे वैसा मुझे सिखा रही थी कि अब से ऐसे ही ऐसे करना है आपको पूजा।
तो बस दो जगह हम डालेंगे गौरी का नवेद जो अभी मैं डाल रही हूँ, और दो जगह डलेगा वट वृक्ष के लिए वेद। इसमें विसहरा के लिए नहीं चढ़ता है, विसहरा के लिए, विसहरा जो पूजा होती है वो मधुश्रावणी में होती है, वट सावित्री में विसहरा की पूजा नहीं की जाती है। तो यहाँ पे हर एक जो भी हम अपनी थाली सजा के लेके आए थे वो हर एक फ्रूट्स सारी चीज़ें डाल रहे थे। और हम अपने कैमरामैन को भी thank you बोलना चाहेंगे कि इतनी पेशेंटली हमारे लिए रिकॉर्ड कर देते हैं। कैमरामैन क्या घर के बच्चे ही हैं, गोलू रिकॉर्ड कर रहा था, कार्तिक रिकॉर्ड कर रहा था, दोनों ही बहुत कोऑपरेटिव वे में हमारे लिए रिकॉर्ड कर दे रहे थे। तो बाकी की वीडियो आगे कंटिन्यू करूँगी मैं। यहाँ पे पिठार लगाया जाता है, जो आप हवा दोगे वट वृक्ष को, ये सारी चीज़ें दिखाई जाएंगी कैसे कैसे क्या किया जाता है। सबसे पहले नवेद रखा जाता है, मतलब प्रसाद रखा जाता है। किसी भी पूजा में सबसे जो कॉमन चीज़ होती है वो प्रसाद ही होता है। तो प्रसाद सीजनल फ्रूट्स होते हैं। तो यहाँ पे मैंने गौरी जी के लिए प्रसाद रखने के बाद अब मैं वट वृक्ष के लिए रख रही थी। आप वट के पत्ते पे भी रख सकते हो, केले के पत्ते पे भी रख सकते हो। तो केले का पत्ता काफ़ी हमें अच्छा मिल गया पार्क में ही। केले का पत्ता, बांस का पत्ता, हर एक चीज़ इसी पार्क में मिल जाती है। तो केले का पत्ता भी गोलू ने ला दिया था, तो इस पे सभी ने अच्छे से प्रसाद रख दिया। और ये सारा प्रसाद वेस्ट भी नहीं गया, ये कोई खा ले, मतलब हमारे घर के ना खाए कोई भी खा सकता है, पंडित जी को दे सकते हैं कोई भी। तो वहाँ पे ना पार्क में जो सिक्योरिटी गार्ड हैं उन्होंने उठा लिया था और उन्होंने वट वृक्ष वाला प्रसाद सभी का ही खा लिया था कि ठीक है कोई भी खा ले। पेड़ के नीचे रहता तो इस पे गंदगी पड़ जाती और ये वेस्ट ही चला जाता, तो पूजा का कोई मतलब ही नहीं बनता। कोई नीडी पर्सन खा ले तो वो ज़्यादा बेटर रहता है। तो यही था। बाकी क्या होगा इसके आगे हर एक चीज़ नेक्स्ट व्लॉग में दिखाएंगे, क्योंकि व्लॉग बहुत अच्छे से रिकॉर्ड किया है और अच्छे से बच्चों ने भी साथ दिया है रिकॉर्डिंग में। तो एक एक चीज़ आप सभी को, आप सभी के साथ शेयर करेंगे, तो बने रहें हमारे साथ सेकंड व्लॉग में भी। दोनों ही चैनल पे सेकंड व्लॉग भी आएगा, इस पे भी आएगा। ये व्लॉग अगर लेट जा रहा हो, आप लेट देख रहे हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें चैनल को और लाइक भी करें वीडियो को। और मिलते हैं हम अगली वीडियो में बहुत अच्छे एक व्लॉग के साथ, वट सावित्री की पूरी वीडियो के साथ, कैसे कैसे हमने क्या क्या किया। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।